दोस्तो लाखों साल पहले हमारे प्रिथवी की संज़च न हुई थी जिसमें से प्रिथवी का कुछ हिस्सा प्रिथवे हम इंसानों ने कबजा कर लिया और वहीं कुछ पर जीव जन्तियों ने लेकिन हम इंसानों की लालच कभी भी ख़तन नहीं होते हम आए दिन जीव जंतों के स्थानों पर अपना हग जताते रहते हैं इसलिए अक्सर को जीव अक्रामक रूप दिखाते हुए हमें डराने हमारे सहरों में भी आ जाते हैं दोस्तो हम बात करते हैं उस जानवर की जो उत्री अमेरिका और सौथ अमेरिका की सबसे बड़ी बिल्ले की रूप में जाना जाता है दोस्तो करीब 120 किलोग्राम और बॉड़ी बिल्डर जैसे दिखने वाला ये जीव बहदी अक्रामक और घात लगाकर हमरा करने वाला जीव है हाला कि जगवार एक मीटर से अधिक लंबे नहीं होते लेकिन सेर और बाग की तुल्ला में सबसे खतरनाक और अपेच्छाक्रित कॉम्पेक्ट बनाते हैं दोस्तो जगवार से उसका सिकार बचकर निकल जाए ये तो पॉसिबल नहीं है लेकिन जिन घने जंगलों में जगवार सिकार करता है वहाँ इसे अपने सबसे बड़े प्रतितोंदी का सामना करना पड़ता है दोस्तो इनके आपसी जगड़े हमेशा होते रहते हैं जगवार से इनके परिबार को कोई लुकसान ना हो लेकिन फिर भी पांच में से एक कमयाभी इस तो जिसको मिल ही जाते है जगवार की बड़ी पर बड़े बड़े काले धब्बे होते हैं जो इने घने जंगलों में चुपाने में और घात लगाकर हमला करने में बेहत मददकार साबित होते हैं दोस्तों जगवार की मुटभेड सिर्फ ज्वाइंट ओटर से ही नहीं होती यह अपनी सिकार में केमन और अनाकॉंडा के छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ते हैं यह यूं कहा जाए कि हर सिकारी को कभी न कभी सिकार होना पड़ता है दोस्तों जीवन एक कल्चक्र के तरह चलता रहता है इंसान हो या जीव जनतों सब एक दूसरे पर नेजर करते हैं सभी को इस धर्दी पर तहने का अधिकार है तो सेव नेचर एंड लव अन्म अब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि यह वीडियो आपको कैसे लग करते हैं तब तक के लिए धनले बाद